हेलो दोस्तों, welcome to study with Hussain. पिछली वीडियो में हमने Apoptosis के बाद बारे में बात किया था कि Apoptosis kya hota hai, यानी कि किस तरह से हमारे भी जो बॉडी के अंदर सेल डेथ हो जाती है और सेल डेथ नहीं होती है तो क्या-क्या प्रोसेस हमें देखने को मिलती है, तो सेल डेथ होना कितना ज़रूरी है। तो इसके अंदर अब हम बात करेंगे pathway और Apoptosis की, यानी कि Apoptosis होने के, सेल डेथ होने के कौन-कौन से pathway हैं। तो यहाँ पर बेसिकली अगर हम बात करें तो यहाँ पर होते हैं दो pathway. बेसिकली यहाँ पर टू pathway होते हैं। नंबर वन जिसको हम बोलते हैं इंट्रिंसिक pathway, यानी कि अंदर इंट्रिंसिक pathway, या इसका दूसरा नाम भी होता है माइटोकॉन्ड्रियल pathway, जिसको हम दूसरे नाम से ही बुलाते हैं माइटोकॉन्ड्रियल pathway. माइटोकॉन्ड्रियल pathway. इस pathway के अंदर देखने को क्या मिलता है, ये जो pathway होता है इस pathway के अंदर हमें देखने को क्या मिलता है कि ये जो होता है माइटोकॉन्ड्रिया जो होता है, मतलब ये हमारी सेल्स होती है, सेल के अंदर जो माइटोकॉन्ड्रिया होता है उसको हम बोल-, बोलते हैं ये किस तरह से डैमेज होता है, किस तरह से तरह से Apoptosis होता है। तो इस तरह से जैसे ये मान लीजिए माइटोकॉन्ड्रिया है, यानी कि जिसको हम पावर हाउस बोलते हैं, तो इसका ये किस तरह से सेल का डैमेज होता है, किस तरह से Apoptosis होता है। तो इसके अंदर जो होता है डिक्रीज ग्रोथ फैक्टर, यानी कि ग्रोथ जो फैक्टर होते हैं इसके, यानी कि माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर साइटोक्रोम सी होता है, साइटोक्रोम सी माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होता है। अब ये क्या करते हैं कि ये जो करते हैं ये डिक्रीज करते हैं किस चीज़ को, ग्रोथ फैक्टर को, ग्रोथ फैक्टर को डिक्रीज करते हैं, ग्रोथ फैक्टर को डिक्रीज कर देते हैं, जो माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर ग्रोथ फैक्टर होते हैं उसको डिक्रीज कर देते हैं। ओके, इस माइटोकॉन्ड्रियल ग्रोथ फैक्टर के डिक्रीज होने के बाद क्या होता है, B C L two inactivation हो जाता है, B C L two, B C L two का इनएक्टिवेशन हो जाता है, इनएक्टिवेशन हो जाता है, इनएक्टिवेशन हो जाता है, इनएक्टिवेशन। अब क्या होता है, ये बी सी एल टू क्या होता है, बी सी एल टू ये बेसिकली एक जीन होता है जिसको हम एंटी एपोप्टोटिक जीन बोलते हैं, यानी कि ये इस पार जो इस प्रोसेस को, जो एंजाइमेटिक प्रोसेस होती है Apoptosis, उसको इनहिबिट करते हैं। तो ये बी सी एल टू एक एंजाइम्स होता है जो इसको इनएक्टिवेशन होता है, इनएक्टिवेशन हो जाता है। उसके बाद क्या हो जाता है, इसके बाद जब होता है तो B C L two replace करते हैं। अब ये B C L two replace हो जाता है, B C L two replace होता है किस चीज़ में, किसके द्वारा रिप्लेस होता है, देखिए ये B C L two replace, replace हो जाता है किस चीज़ में रिप्लेस हो जाता है, किसके द्वारा रिप्लेस होता है, ये बाई बी ए के या बैक्स, जिसको हम बोलते हैं बैक्स। अब ये बी के के और बी ए वैक्स क्या होता है, ये एक तरह के, ये दोनों जो होते हैं ये एक तरह के प्रो एपोप्टोटिक जीन होते हैं जो इस प्रोसेस को स्टिमुलेट करते हैं। ओके, इस प्रोसेस को, इस प्रोसेस को स्टिमुलेट करते हैं। ओके, अब ये जो B C L two replace होता है, बी सी एल टू किस चीज़ में रिप्लेस होता है, बी सी एल टू बेसिकली ये रिप्लेस होगा हमारे माइटोकॉन्ड्रियल परमिएबिलिटी में, माइटोकॉन्ड्रियल परमिएबिलिटी में, माइटोकॉन्ड्रियल परमिएबिलिटी, परमिएबिलिटी मतलब इस तरह से गुजरेगा, ये यहाँ से इसको रिप्लेस कर देगा। उसके बाद इसकी परमिएबिलिटी हो जाएगी, तो परमिएबिलिटी के बाद क्या होगा, जो साइटोक्रोम सी है साइटोप्लाज्म के अंदर साइटोक्रोम सी है, ये क्या करेगा, जो इसकी प्रोसेस जो है तो साइटोप्लाज्म के अंदर साइटोक्रोम सी की प्रोसेस को इंक्रीज कर देगा, यानी increase cytochrome C in present cytoplasm, ये सब सेल के अंदर है। ओके, तो ये इसकी जो प्रोसेस है इसको इंक्रीज कर देगा। जब इस साइटोक्रोम सी को इंक्रीज करेगा तो उसके बाद क्या होगा, एपोप्टोसोम करा देगा। एपोप्टोसोम या उसका दूसरा उसको दूसरा कहते हैं activation of A P A F one gene, activation activation of A P A F one, ये एक तरह का एंजाइम होता है, इसका एक्टिवेशन होता है। इसका दूसरा नाम हमने जो बात किया था, दूसरा नाम इसको बोलते हैं हम एपोप्टोसोम, एपोप्टोसोम इसका बोलते हैं। अब ये जब एक्टिवेशन हो जाता है तो इसमें क्या होता है, इसके अंदर increase of activation of caspase, activation of caspase nine. अब ये कैस्पेस क्या होता है भाई, कैस्पेस जो होता है ये एक एंजाइम की एक्टिवेशन होती है, यानी कि APOPTOSIS की जो प्रोसेस होती है इसकी वजह से होती है, APOPTOSIS की जो एक्टिवेशन होती है इसकी वजह से होती है, जिसको हम कैस्पेस नाइन बोलते हैं, यानी कि एक्टिव एंजाइम की एक्टिवेशन। अब जब ये एक्टिवेशन होता है तो ये क्या करता है, स्टिमुलेट करता है, कौन कौन से कैस्पेस को स्टिमुलेट करेगा, stimulate of caspase, caspase three six seven, इसका स्टिमुलेट करेगा। जब ये स्टिमुलेट कर देगा तो उसके बाद क्या होगा, इंक्रीज हो जाएगी activation of protease and activation of protease, activation of protease, protease and endonuclease, endonuclease, endonuclease. जब ये एक्टिवेशन ऑफ एक्टिवेशन हो जाएगी प्रोटीएस की और एंडोन्यूक्लियस की, उसके बाद क्या होगा, उसके बाद आपकी सेल की डेथ हो जाएगी, ठीक है, सेल डेथ हो जाएगी, इसमें आपकी सेल डेथ में हो जाएगी, यानी कि फिर APOPTOSIS हो जाएगा, जो होने की प्रोसेस होगी वो हो जाएगी। ओके, तो हमने यहाँ पर कौन क्या बात किया, इंट्रिंसिक pathway पहला pathway था। अब दूसरे pathway की हम बात करेंगे। तो पहले pathway में क्या देखा, ग्रोथ जो उसकी माइटोकॉन्ड्रियल के अंदर जो ग्रोथ है वो डिक्रीज हो जाएगी, B C L two activation होगा, उसके बाद B C L two replace होगा बी बी के बैक और बैक्स के द्वारा माइटोकॉन्ड्रियल परमिएबिलिटी हो जाएगी। उसके बाद साइटो साइटोक्रोम सी का साइटोक्रोम सी इसमें साइटोप्लाज्म के अंदर जो साइटोक्रोम सी होता है उसकी एक्टिवेशन वो बढ़ जाएगा, उसके बाद एक्टिवेशन हो जाएगी P A F one A P A F one apoptosome gene की। उसके बाद क्या होगा, इंक्रीज हो जाएगी एक्टिवेशन ऑफ कैस्पेज नाइन की, कैस्पेज नाइन होगी एंजाइम की प्रोसेस होती है। उसके बाद स्टिमुलेट होंगे कैस्पेज थ्री थ्री सिक्स सेवन, उसके बाद एक्टिवेशन हो जाएगा प्रोटीएस एंड एंडोन्यूक्लियस का, उसके बाद हो जाएगी आपकी सेल डेथ। ओके, अब दूसरी हमने यहाँ पर कौन सी बात करी, दूसरा जो pathway है यहीं पर हम देखिए लिख लेते हैं दूसरा pathway जिसको हम बोलते हैं एक्सट्रिंसिक pathway, यानी कि बाहर का pathway, एक्सट्रिंसिक pathway. एक्सट्रिंसिक का मतलब होता है बाहर, यानी कि ये सेल के बाहर। इसमें क्या होता है, फास्ट लाइगेंड और न्यू, देखिए यहाँ पर इसके अंदर कौन कौन सी प्रोसेस होती है, यहाँ पर यहाँ बात करते हैं तो इसके अंदर बेसिकली कौन कौन सी प्रोसेस होती है, हम ब्लैक पेन से लिखते हैं। इसके अंदर होती है फास्ट लाइगेंड, इसके अंदर कौन कौन सी प्रोसेस होगी, फास्ट लाइगेंड या tumour necrosis factor alpha, tumour necrosis factor के अल्फा ये होंगे रिलीज, रिलीज होंगे, आर ई रिलीज होंगे किसमें, सीवियर सेल डेथ में, ठीक है। सीवियर यानी कि ये सीवियर प्रोसेस, जब बहुत ज़्यादा सेल की डेथ हो जाएगी तो ये बहुत ज़्यादा सीवियर प्रोसेस में हो जाएंगे, यानी कि सीवियर सीवियर प्रोसेस होती है, ठीक है, सीवियर प्रोसेस यानी कि बहुत बुरी तरीके से, ठीक है। अब ये जब ये रिलीज होंगे, ये क्या होते हैं, ये फास्ट लाइगेंड और ट्यूमर Necrosis फैक्टर जो है ये एक एंजाइम होते हैं, एंजाइम होते हैं। ओके, अब इसके बाद क्या होगा, इसके बाद जो प्रोसेस होगी वो होगी आपके fas ligand, fas ligand, fas ligand M tumour necrosis factor alpha plus F A S ligand या tumour necrosis factor R receptor. Okay, इसकी होगा एक्टिवेशन होगा, उसके बाद क्या होगा, ट्राईमेरिजेशन, ट्राईमेरिजेशन। ये एक तरह की केमिकल प्रोसेस होती है जो यूज करती है थ्री आइडेंटिकल मॉलिक्यूल। ओके, तो ये एक केमिकल प्रोसेस होती है। जब इस ये केमिकल प्रोसेस होगी उसके बाद क्या होगा, एक्टिवेशन होगा फैड का, activation, activation of FAD, FAD enzyme का एक्टिवेशन होगा। उस एक्टिवेशन होने के बाद जो प्रोकैस्पेस एंजाइम है, यहाँ पर जो प्रोकैस्पेस, जो प्रोकैस्पेस मतलब के स्टिमुलेट जो करते हैं इस pathway को, pro pro procaspase enzyme, प्रोकैस्पेस कौन कौन से, प्रोकैस्पेस एट, टेन, ये स्टिमुलेट करेंगे। जब ये स्टिमुलेट करेंगे तो इसके बाद क्या होगा, एक्टिवेशन। जब ये स्टिमुलेट करेंगे तो इसमें एक्टिवेट करेंगे, ये एक्टिवेट हो जाएंगे, एक्टिवेशन, इसमें एक्टिवेशन हो जाएगा ऑफ कैस्पेस, कौन से कैस्पेस का, थ्री सिक्स सेवन का एक्टिवेशन हो जाएगा। जब ये एक्टिवेशन हो जाएगा तो उसके बाद जो एक्टिवेशन इसका इंक्रीज होगा, increase activation of proteases and endonuclease, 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 इसके अंदर भी एंडोन्यूक्लियस का एक्टिवेशन इंक्रीज हो जाएगा। जब ये एक्टिवेशन इंक्रीज हो जाएगा तो इसके बाद आपकी सेल डेथ हो जाएगी। ओके, सेल इसमें भी इस तरह से सेल डेथ हो जाएगी। ओके, तो ये था एक्सट्रिंसिक और इंट्रिंसिक pathway किस तरह से होता है, कैसे कैसे होता है। तो आज की वीडियो हम यहीं पर ख़त्म करते हैं। तो thank you for watching. Video कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती हो तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you for watching.